केकेआर के सामने होंगे रोहित शर्मा और सूर्या। नरेन और रसेल से कैसे बचेंगे मुंबई के गेंदबाज? आईपीएल 2024 का मैच नंबर 60, अब तक उनसठ मुकाबले हो गए। हर मुकाबला अपने आप में दमदार, यानी एक थ्रिलर पिक्चर जैसे, हर मोड़ पर एक नया रोमांच। और अब ये साठवां मुकाबला है। अब तक आपने फैंटेसी टीम में भी बहुत कुछ देख लिया है, तो आज बात करेंगे केकेआर बनाम मुंबई के इस मुकाबले की। मुकाबला होगा ईडन गार्डन में, नहीं केकेआर का होम ग्राउंड है। मुकाबला नंबर साठ है। शाम साढ़े सात बजे मुकाबला शुरू हो जाएगा। सात बजे टॉस होगा और टॉस के समय ही अपना अलार्म लगा लीजिएगा, क्योंकि यहीं आपको बदलनी है आपकी फैंटेसी टीम। तो चलिए बात करते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड से। बताएंगे आपको पिच रिपोर्ट कैसी है, दोनों टीमों के हालात कैसे हैं, प्लेइंग इलेवन में क्या बदलाव होंगे और कैसे बनाएंगे बेहतरीन फैंटेसी टीम, कप्तान और वाइस कैप्टन के कौन होंगे बेहतर चॉइस, सब आपको बताऊंगा। वीडियो आखिरी तक देखिएगा, सब कुछ पता चल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड से। हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो दोनों टीमों के बीच अब तक तैंतीस मुकाबले खेले गए हैं। इन तैंतीस मुकाबलों में केकेआर ने दस मुकाबले ही जीते हैं, जबकि मुंबई ने तेईस मुकाबले जीते हैं। लेकिन इस साल जो भी हाल फिलहाल दोनों के बीच मुकाबला खेला गया था उसे केकेआर ने बहुत जबरदस्त तरीके से जीता था। तो केकेआर का पलड़ा थोड़ा यहां पर भारी है। लेकिन अगर बात करें पिच रिपोर्ट की, चूंकि वो मुकाबला वानखेड़े में था, लेकिन अब मुकाबला खेला जाएगा ईडन गार्डन में। ईडन गार्डन की पिच रिपोर्ट की बात करें तो ईडन गार्डन में हमेशा कोलकाता नाइट राइडर्स अपने होम ग्राउंड का फायदा उठाना चाहेगी। कोलकाता की पिच पर हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिल सकता है। बल्लेबाजों के अलावा यहां पर की जो पिच है वहां पर तेज गेंदबाजों को भी फायदा मिल सकता है। पंजाब की टीम ने इस मैदान पर केकेआर के खिलाफ ही दो सौ इकसठ रन चेस कर चुकी है, जो टी ट्वेंटी क्रिकेट का सबसे हाईएस्ट स्कोर है। अब दुनिया की सबसे जो बढ़िया चेज है वो पंजाब ने किया और केकेआर के खिलाफ ही किया था। तो क्या मुंबई पहले टॉस जीतेगी, गेंदबाजी करेगी या फिर पहले बल्लेबाजी करेगी, देखना दिलचस्प होगा। या फिर दोनों टीमों में जो भी टॉस जीतेगा क्या करना चाहेगा, एक प्रेफरेंस होता है। लेकिन फिर भी कोलकाता की टीम यही चाहेगी कि वो डिफेंड करे, जो भी टोटल एक खड़ा हो और उसे वो डिफेंड करने के लिए जाए। अगर बात करें दोनों टीमों के हालात की तो उसमें पहला नाम आता है मुंबई का। मुंबई बाहर हो चुकी है आईपीएल से। अब मुंबई के चांस नहीं है कि वो प्लेऑफ खेले, जबकि केकेआर की टीम नंबर वन है। यानी केकेआर ने इस साल सबसे धमाकेदार प्रदर्शन किया है, जबकि मुंबई का प्रदर्शन बहुत ही बेहतर रहा था। दोनों टीमों के अगर आंकड़ों की बात करें तो केकेआर की टीम ने अब तक ग्यारह मैच खेलकर उसमें से आठ जीत चुकी है, तीन में उसे हार मिली है, जबकि टीम के पास सोलह अंक हैं और पॉइंट्स टेबल पर इस वक्त टीम पहले स्थान पर काबिज है। वहीं मुंबई की बात करें तो मुंबई की टीम बारह मैच खेलकर उसमें से चार जीत पाई है, आठ में उसे हार का सामना करना पड़ा है और टीम के पास कुल आठ पॉइंट हैं। अब टीम जीतती भी सारे मुकाबले तो तब भी बारह पॉइंट तक ही पहुंचेगी और बारह पॉइंट के साथ तो प्लेऑफ नहीं खेला जा सकता, ये हम सबको पता है। तो अगर बात करें प्लेइंग इलेवन की, तो क्या प्लेइंग इलेवन में बदलाव होगा? क्योंकि दोनों टीमें मुकाबला जीत कर आ रही हैं। केकेआर ने आखिरी मुकाबले में लखनऊ को जबरदस्त तरीके से मात दी थी, वहीं मुंबई ने जबरदस्त तरीके से हैदराबाद को हराया था। यानी दोनों टीमों के बीच जो जंग होने वाली है वो बहुत ही धाकड़ होगी। दोनों में से किसी एक को मात जरूर मिलेगी, लेकिन फिर भी मुकाबला बहुत जोरदार होगा। क्या होगी प्लेइंग इलेवन, चलिए दिखा देते हैं एक छोटी सी रिपोर्ट में। अगर बात करें केकेआर की तो केकेआर में होंगे Phil Salt, Sunil Narine, Angkrish Raghuvanshi, Venkatesh Iyer, Shreyas Iyer, Andre Russell, Ramandeep Singh, Mitchell Starc, Varun Chakravarthy, Harshit Rana, Vaibhav Arora, जबकि इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर रिंकू सिंह खेलते हुए नजर आएंगे। अगर बात करें मुंबई इंडियंस की तो इसमें होंगे ईशान किशन, रोहित शर्मा, नमन धीर, सूर्यकुमार यादव, तिलक वर्मा, हार्दिक पांड्या, टिम डेविड, अंशुल कंबोज, पीयूष चावला, जसप्रीत बुमराह और नुवान तुषारा। इंपैक्ट प्लेयर पर नेहाल वधेरा को फिर से मौका मिल सकता है। यानी दोनों टीमों में शायद कोई बदलाव ना हो, बिना बदलाव के दोनों साथ दोनों टीमें उतर सकती हैं। तेज गेंदबाजी में फायदा होगा, यानी गेराल्ड कोटजी बुमराह को जबरदस्त मदद मिल सकती है, जबकि मिचेल स्टार्क एक बार फिर से खतरनाक गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं दोनों टीमों के टॉप परफॉर्मर की, क्योंकि 22 खिलाड़ियों में से उन खिलाड़ियों की बात करते हैं, उन खिलाड़ियों के आपको आंकड़े बता देता हूं जिन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया, जिन्होंने रन बनाए हैं या फिर विकेट चटकाए हैं। तो पहले बात कर लेते हैं केकेआर की। केकेआर की तरफ है सुनील नरेन, जिन्होंने बनाए चार सौ इकसठ रन। नंबर दूसरे पे आते हैं फिल सॉल्ट, जिन्होंने बनाए चार सौ उनतीस रन, यानी दोनों ओपनर खतरनाक फॉर्म में गुजर रहे हैं। अगर बात करें गेंदबाजी की तो इसमें वरुण चक्रवर्ती का नाम टॉप पर है, 16 विकेट है, और नंबर दूसरे पे जो खिलाड़ी है वो है सुनील नरेन, जिसने झटके हैं 14 विकेट, यानी नरेन दूसरी दोनों जगह पे हैं और नरेन प्रबल दावेदार है कप्तान या वाइस कैप्टन बनाने के। अगर बात करें मुंबई इंडियंस की तो तिलक वर्मा सबसे आगे हैं, इनके खाते में तीन सौ चौरासी रन। नंबर दूसरे पे आते हैं सूर्य कुमार यादव, जिनके पास है तीन सौ चौंतीस रन। अगर बात करें गेंदबाजी की तो गेंदबाजी में बुमराह ने अठारह विकेट चटकाए हैं जो टॉप पर हैं। नंबर दूसरे पे आते हैं गेराल्ड, जिनके पास तेरह विकेट हैं। यानी अब तक आपको सब कुछ पता चल चुका है, टॉप परफॉर्मर आपको पता चल चुके हैं, प्लेइंग इलेवन का आपको अंदाजा लग चुका है, पिच रिपोर्ट आपको पता है, दोनों टीमों के हालात आपको पता है। मुंबई सिर्फ पार्टी बिगाड़ सकती है और पार्टी बिगड़ेगी भी नहीं, चूंकि केकेआर टॉप पर बनी हुई है। अगर बात करें इस वक्त फैंटेसी टीम की, यानी जिससे हमें फ़ायदा होगा, टीमों को फ़ायदा हो ना हो वो अलग कहानी है, लेकिन इससे फ़ायदा हमें हो तो इसके लिए एक बेहतरीन फैंटेसी टीम बनाती है। पहला ऑप्शन आता है विकेट कीपिंग का, इसमें रखिए आप ईशान किशन को और फिल सॉल्ट को। नंबर दूसरे पे बल्लेबाज आते हैं, इसमें वेंकटेश अय्यर, सूर्या और तिलक वर्मा को रखिए। ऑलराउंडर की बात होती है तो हार्दिक, सुनील और रसेल हैं। और अगर बात करें गेंदबाजी की तो इसमें होंगे बुमराह, गेराल्ड और स्टार्क। अब आप कहेंगे चक्रवर्ती को नहीं लिया, हो सकता है चक्रवर्ती की यहाँ पिटाई हो जाए, चूंकि जब पंजाब खेल रही थी वहां पर भी चक्रवर्ती की जमकर कुटाई हुई थी। तेज गेंदबाज रखिए, पिच में उछाल होगा और चक्रवर्ती कमाल कर सकते हैं। अगर बात करें कप्तान और वाइस कैप्टन की तो पहले टीम के कप्तान है मैंने सुनील नरेन, जबकि वाइस कैप्टन है फिल सॉल्ट, जबकि दूसरी टीम के कप्तान है तिलक वर्मा और वाइस कैप्टन है बुमराह। और आपको एक सलाह देता हूं, ये बुराई नहीं कर रहा रोहित शर्मा की, लेकिन हाँ इस सलाह है कि इस मुकाबले में आप रोहित शर्मा को अपनी टीम में ही मत रखिएगा, क्योंकि मिचेल स्टार्क सामने होंगे और मिचेल स्टार्क के सामने हो सकता है एक बार फिर से रोहित शर्मा फंस जाएं और पहले ओवर में या फिर दूसरे ओवर में अपना विकेट खो दें। तो इसलिए मिचेल स्टार्क के सामने रोहित शर्मा थोड़ा कम चलते हैं, थोड़ा फंसते हैं। लेफ्ट हैंड के साथ जिस तरह से एंगल के साथ उनके खिलाफ गेंदबाजी हो रही है वो थोड़ा सा एक चिंताजनक हो सकता है। टीम में भी रख लीजिएगा, लेकिन वाइस कैप्टन और कप्तान बिल्कुल मत बनाइएगा, थोड़ी सलाह है। तो फिलहाल आपने सब कुछ देख लिया है, टीम आपको कैसी लगी, कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स के जरिए हमें जरूर बताइएगा। और हाँ, पेज को फॉलो करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। धन्यवाद।